Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to SAMAA Podcast. Today we have Mr. Javed Farooqui, senior journalist from SAMAA TV. आपको बताते चले बांग्लादेश में सूरत हाल इंतहाई नाजुक है। उन्नीस साल बाद शेख हसीना वाजिद ने रिज़ाइन कर दिया है और उनकी हुकूमत का खात्मा हो गया है। क्या वो ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि आज की तारीख में उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी? इसके पीछे आकर वजूहात क्या है और बांग्लादेश में क्या सूरत हाल है? आर्मी चीफ बांग्लादेश ने बांग्लादेश की आवाम से खिताब में क्या कहा है, ये आपके साथ शेयर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम। मैं ठीक, बिल्कुल।
जब बात करते हैं शेख हसीना वाजिद की, जिन्होंने उन्नीस साल हुकूमत की है बांग्लादेश में, आज उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है। क्या वो ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि आज की तारीख में उनकी हुकूमत का खात्मा हो जाएगा?
देखें, एक्सपेक्ट तो कोई नहीं कर रहा होता। जब कोई हुकूमत में बैठा होता है और फिर मुसलसल बैठा होता है, तीसरी टर्म जो है वो एंजॉय कर रही थी और इससे पहले एक ये तकरीबन नाइन्टी सिक्स नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से लेकर टू थाउजेंड वन एक पाँच साल दौर वो भी है उनका, और अब ये तीसरी कंसेक्यूटिव टर्म थी, ठीक है, और ऑलमोस्ट नाइनटीन ईयर्स उनके हो गए, ट्वेंटी ईयर जा रहा था।
हम्म अमेजिंग। हम्म
तो जब इतना लंबा इक़्तिदार आपका मुसलसल चल रहा हो तो उसके बाद आपने जो कहा ना कि एक्सपेक्ट कर रही थी, नहीं एक्सपेक्ट कर रहा होता बंदा।
राइट,
और असल में यही एक वो मकाम होता है जहाँ पर अगर बंदा ये तसव्वुर नहीं करता, जब वो सोचता है ना कि अब मैं तो कहीं नहीं जा रहा, देखें जी मैं पंद्रह साल तो हुकूमत में हो गया, मुझे मैंने दो टर्म्स पूरी की, अब तीसरी भी मुझे मिल गई है, और फिर एक ऐसी टर्म मिल गई कि जिसमें अपोजिशन ने उनके इलेक्शन का बाइकाट कर दिया, लेकिन उन्होंने इसकी परवाह नहीं की और इलेक्शन करवाया, वन वे इलेक्शन करवाया, वन साइडेड इलेक्शन करवाया और उसको लेजिटिमेट भी करवा लिया और वो हुकूमत भी कर ली, और कोई ऐसी मुज़ाहमत नहीं आई कि जो उन्हें इससे पहले जो था ना वो, यानी पिछले पंद्रह साल तो उन्होंने जो गुजारे हैं, चौदह साल गुजारे हैं, उसमें उन्होंने अपोजिशन को बिल्कुल दीवार से लगाए रखा।
बिल्कुल बिल्कुल। कंटिन्यू रखा इसको। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम कह सकते हैं वन वे स्ट्रीट थी, मतलब शेख हसीना वाजिद थी और अवाम थी सिर्फ।
जी हाँ बिल्कुल। नहीं, ये बिल्कुल ऐसे नहीं था कि शेख हसीना वाजिद थी और अवाम थी, ये उनका ख्याल था, ये हसीना वाजिद का ख्याल था कि वो हैं और अवाम है और दरमियान में और कोई नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है।
ठीक ठीक ठीक। लेकिन आप देख लें अपोजिशन पार्टीज,
जब ये इतनी ताकत का ये एक जोम था तो इसी में फिर आंखें बंद करके शेख हसीना वाजिद ने पिछले पंद्रह साल में जो काम किए उनमें कुछ कामों का तो बांग्लादेश को फ़ायदा हुआ, इकोनॉमिक फ्रंट पर कुछ फ़ायदा हुआ कि वहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, उसकी एक्सपोर्ट्स बढ़ी, लेकिन दूसरी तरफ वो जो बराबर में जो काम करने जा रही थी वो सेम वही काम था। मैं आपको एक बड़े इंटरेस्टिंग एक आपको एक इसका पहलू बता रहा हूँ कि हसीना वाजिद का स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स सेम वही था जो इंडिया में नरेंद्र मोदी का है।
जिस तरह मोदी इंडिया को वो एक हिंदुत्व जिसे कहते हैं उसका एक नारा लगाकर वो एक हिंदू स्टेट के तौर पर वो बनाना चाह रहे हैं, उसी तरह से हसीना वाजिद ने भी कोशिश है की इस दौर में कि अपने मुल्क को वापस वो सेवेंटीज़ में ले जाए और लोगों को ये बावर कराया कि जैसे ये आज मेरी हुकूमत के साथ वो एक इनकलाब जो है वो मुकम्मल हुआ है और बांग्लादेश अब बना है।
हम्म। ठीक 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 ठीक।
उन्होंने अपने इस जोम के अंदर आकर ऐसे इकदामात किए जो फौरी तौर पर तो कुछ एक तबका जो थे, जो उनकी पार्टी जो थी वो और उनके जो अलाइज जो थे उनके लिए तो काबिल कबूल थे, लेकिन उनकी जो अपोजिशन जो थी वो भी एक बहुत बड़ी तादाद में थी, जिसमें उनकी सबसे बड़ी लीडर जो है वो खालिदा ज़िया हैं, जो जनरल ज़ियाउर रहमान जो थे उनकी बेवा थी और उन्होंने बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी वो उसको लीड करती हैं।
सही।
ये दो ख़वातीन हैं वहाँ पर जो सियासत में इस वक्त बड़े यानी बड़ा जिनका है मकाम है, बड़े, हाँ, जो मेन लीडरशिप है।
बड़े पैमाने पे ठीक ठीक।
एक हसीना वाजिद, ये शेख मुजीबुर रहमान की बेटी, वही शेख मुजीबुर रहमान जिन्होंने मशरकी पाकिस्तान को तोड़ा था और बांग्लादेश बनाया था।
जी। और इंडिया भाग गए और इंडिया भाग गए।
नहीं, आ, कौन? हसीना वाजिद, शेख मुजीबुर रहमान पहले इंडिया भाग गए थे ना, तो फिर उसके बाद जब मशरकी पाकिस्तान उन्होंने अलग करके उसे बांग्लादेश इंडिया की जो थी कंधों पर बैठकर आकर उन्होंने ये बांग्लादेश बनाया।
शेख मुजीबुर रहमान।
ये उनकी लेगेसी को लेकर आगे बढ़ रही थी। तो इनकी ये कोशिश थी कि हम पाकिस्तान जो होता था उस पाकिस्तान की तमाम निशानियां ख़त्म करके इसको एक बांग्लादेश बनाएं। यहाँ पर जैसे इंडिया के अंदर बीजेपी आरएसएस के ज़ेर असर है, एक इंतहा पसंद हिंदू तंजीम के ज़ेर असर है, यहाँ पर इन्होंने इनफैक्ट ये अवामी लीग की हुकूमत नहीं थी, ये उन्होंने एक मुक्ति बाहिनी जो एक तंजीम बनी थी 1970 और उससे पहले बांग्लादेश की आज़ादी के लिए उन्होंने एक मुसल्ह तंजीम बनाई थी।
राइट। ठीक ठीक।
ये इनफैक्ट यहाँ पर मुक्ति बाहिनी के ज़ेर असर अवामी लीग की हुकूमत थी। तो यहाँ उन्होंने मुक्ति बाहिनी की एक हुकूमत एक किस्म की जो थी वो बना ली थी, यानी एक इंतहा पसंदाना एक रुझान था उनका। अच्छा, ये आ, हम अगर इसको ज़रा मुख्तसर करें इस मामले को, क्योंकि ये बड़ी डिटेल है इसके अंदर। ये जब हसीना वाजिद जब हुक्मरान बनी है तो चूँकि अवामी लीग का और शेख मुजीब इनके वालिद का शुरू से भारत के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ था, चूँकि उनके वालिद शेख मुजीबुर रहमान ने भी भारत की मदद से ही बांग्लादेश बनाया था, पाकिस्तान तोड़ा था, तो हसीना वाजिद को भी नेचुरली भारत से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती थी।
ठीक ठीक ठीक।
यहाँ तक कि भारत ने इनके दौर के अंदर तकरीबन कुछ छः अरब डॉलर इन्हें जो है इमदाद की इनकी।
प्रो इंडिया थी, हम कह सकते हैं, बिल्कुल सही।
यस, प्रो इंडिया थी, और उन्होंने एंटी पाकिस्तान जो थे चुन चुन कर इकदामात किए, काम किए, ऐसे काम किए कि जिनसे वहाँ की पब्लिक को वो ये बावर करा सके कि इस बांग्लादेश के अंदर अब उस पाकिस्तान की कोई निशानी नहीं है।
हम्म, ठीक,
इन्होंने यहाँ तक ये काम किए कि वो लोग जिन्होंने 1970 में मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के हवाले से तहरीक चलाई थी, ठीक है, और जिन्होंने पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ वहाँ पर कार्रवाइयाँ की थी, वहाँ पर पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की थी, जो पाकिस्तान को इकट्ठा रखने की जो बात करते थे उनके ख़िलाफ़ जिन लोगों ने स्ट्रगल की थी, यानी वो मुक्ति बाहिनी जिन्होंने सियासी स्ट्रगल की थी या जिन्होंने मिलिटेंट स्ट्रगल की थी, उन लोगों को खुश करने के लिए इन्होंने पॉलिसीज़ बनाई। उसमें एक बड़ी पॉलिसी ये थी कि वहाँ पर जो है नौकरियों का जो एक जो था, मुलाजमतों का जो था, उसमें सिक्सटी फोर्टी का एक रेशो दे दिया। उन्होंने कहा जी सिक्सटी परसेंट स्ट्रेट अवे जो भी नौकरियां निकलेंगी, मुलाजमतें निकलेंगी, वो ये उन लोगों की फैमिलीज़ को जाएंगी जिन्होंने बांग्लादेश बनाने के लिए सेक्रीफाई किया, सरकारी नौकरियां स्ट्रेट अवे कोटा उनका मखसूस कर दिया, और बाकी जो फोर्टी परसेंट हैं वो मिलेगी जो आम आवाम के लिए।
सरकारी नौकरियां, ठीक ठीक ठीक, आवाम के लिए।
आप बैठें, इम्तहान में बैठें, कंपटीशन में आएँ, इंटरव्यू दें, टेस्ट दें और उसके बाद क्वालिफाई करें। अब बात यह है कि कितने लोग होंगे जो बांग्लादेश बनाने की मूवमेंट में इनके साथ थे, वो सारे इतने ज़्यादा तो नहीं थे, ठीक है ना।
हम्म,
सो बाकी जो करोड़ों जो लोग थे वो तो ऐसे हर किसी के पास तो ये सर्टिफिकेट नहीं था कि भी मैंने भी उस स्ट्रगल में हिस्सा लिया है। तो ये वक्त गुजरने के साथ साथ वो एक नई नस्ल आ गई और नए लोग आ गए, और लोगों के अंदर जब ये महरूमी बढ़ने लगी और इस पॉलिसी के नतीजे में लोग रोज़गार से महरूम होने लगे, तो ये एक बड़ा फैक्टर बना उनके ख़िलाफ़ मूवमेंट का। इससे पहले उन्होंने ये काम किया था कि पाकिस्तान के हवाले से जहाँ जहाँ भी सॉफ्ट कॉर्नर पाया जाता था, यानी उसमें जमात इस्लामी को उन्होंने अभी रिसेंटली बैन किया। इससे पहले जमात इस्लामी के वो लोग जिन्होंने 1970 के अंदर बांग्लादेश के बनने के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की थी, अल बदर और अल शम्स के वो लोग, उन लोगों को फांसियां दे दी। आप ये समझे ना कि उन यस एंटी पाकिस्तान, उन्होंने कहा पाकिस्तान का नाम लेने वाला जो है ना उसको भी आप निशान इबरत बना दें, अपना बंगाली नेशनलिज्म उसको उजागर करने के लिए, उभारने के लिए, मजबूत करने के लिए, बंगाली कौम बनाने के लिए अपनी तरफ से वो एक कौम बनाने के लिए चली हुई थी।
मतलब प्रॉपर एंटी पाकिस्तान चल रही थी और प्रो इंडिया चल रहा था कॉन्सेप्ट।
तो उन्होंने उन लोगों को चुन चुन कर और किन लोगों को फांसियां दी, आप अंदाज़ा करें ना कि उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने बांग्लादेश बनने की मुखालफत की थी उनको फांसियां दे दे। और वो लोग कौन थे? वो लोग वो थे जो सेवेंटी के अंदर एक्टिविस्ट थे। नाइनटीन सेवेंटी के अंदर जो एक्टिविस्ट थे वो आज ये समझना कि आज किस उम्र के होंगे, तो उसमें जिन लोगों को उन्होंने फांसियां दी, पता ये चला अस्सी अस्सी साल के, पचासी साल के, सत्तर साल के, नब्बे साल के बाबे जो हैं वो निकाल के, घरों से निकाल कर उन्हें फांसियां दे दी।
हम्म
ये एक बहुत ही ब्रूटल एक्ट था उनका, सफाकियत थी बहुत ज़्यादा, अनफेयर था।
अनफेयर अनफेयर।
दूसरी तरफ उन्होंने जो था वो अपने वालिद शेख मुजीब को बाबा कौम बनाया अपना, और उनके मुजस्समे नस्ब किए, वो आपने देखा ही है कैसा है।
मुजस्मे से आपने बात की, जिस एग्रेशन से मुजस्मे के ऊपर चढ़ के उसको तोड़ा गया है, ये मुझे बताइए एग्रेशन एकदम से जो निकला है कब से दबा हुआ था?
हाँ देखिए ना, ये मैं यही तो मैं कह रहा हूँ ना, देखें इन्हीं वजूहात की वजह से।
इन्हीं वजूहात की वजह से।
देखिए सबसे बड़ा जो इसके अंदर फैक्टर होता है ना, मैं आपको एक बात बताऊं, नज़रिए जो होते हैं वो अपनी जगह पर उनकी बड़ी अहमियत होती है, लेकिन सबसे बड़ा नज़रिया जो है ना, वो जो कहा जाता है ना कि पेट है, रोज़गार है, रोटी रोज़गार, रोटी कपड़ा और मकान, सबसे बड़ा नज़रिया जो है वो ये आपकी इकोनॉमी होती है।
हम्म सारी बात ही ये है, रोटी कपड़ा मकान। और आवाम की आवाज़ सुनने की
जब मुल्क की इकोनॉमी नीचे बैठना शुरू हो जाए, जब आम आदमी की इकोनॉमी जो है वो नीचे गिरना शुरू हो जाए, तो उसके लिए ये जो होता है ना कि नज़रिया, फिलॉसफी, ये सेकेंडरी चीज़ें हो जाती हैं, ये काम नहीं आती।
ये ये काम नहीं आती।
वो कहते हैं इससे पेट नहीं भरता।
लेकिन बांग्लादेश की इकोनॉमी की अगर हम बात करते हैं तो चले पाकिस्तान को भी अगर हम कंपेयर कर ही लें तो स्टेबल है समहाउ। तो आपको क्या लगता है कि इकोनॉमी पे असर पड़ेगा इस तमाम सूरत हाल के बाद?
ये बिल्कुल बांग्लादेश की इकोनॉमी पर असर पड़ेगा। देखिए आप, उनकी एक्सपोर्ट्स जो थी वो बड़ी इंक्रीज़ कर रही थी, और उनकी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स जो हैं वो तकरीबन 40 बिलियन डॉलर की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हैं। और उसमें एक और आपको बात बताऊं कि वहाँ की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में पाकिस्तानी जो टेक्सटाइल के जो हैं एक्सपर्ट्स और सरमायाकार जो हैं, इनका बहुत बड़ा हाथ है।
जी जी।
यहाँ से इंडस्ट्री उठा के उन्होंने वहाँ पर शिफ्ट की थी कि उन्होंने उन्हें अट्रैक्शन दी थी कि हम यहाँ पर आपको एक अच्छा एक वर्किंग एनवायरनमेंट देंगे, तो आप वहाँ पर आएँ। सो ये एक आ, असल में जो उनके ख़िलाफ़ जो मूवमेंट उठी, जो स्टूडेंट्स उठे, वो इस बात पर उठे, जो कोटा सिस्टम है उसके ख़िलाफ़ उठे।
हम्म इन तमाम वजूहात के बाद। राइट राइट
और लेकिन इसके साथ साथ ये है कि इसके दूसरे जो पहलू हैं वो ये है कि ये भारत का भी के लिए भी एक बहुत बड़ा सेटबैक है। भारत का एक जो है बड़ा लॉस हुआ है, क्योंकि वो इंडियन नवाज थी, भारत नवाज थी, प्रो इंडिया थी, भारत की दोस्त थी हसीना वाजिद, और फिर उन्होंने बिल्कुल वही तरीक़ेकार इख्तियार किया जो उनके वालिद ने किया था, शेख मुजीबुर रहमान ने जैसे किया था।
और आप देख लें भारत चले गई हैं, इंडिया चले गई हैं वो। शेख मुजीबुर रहमान ने किया,
शेख मुजीबुर रहमान भी भारत चले गए थे,
उनकी भी लाइफ लाइन इंडिया थी और शेख हसीना वाजिद ने ये साबित कर दिया है वो इंडियन एजेंट है।
हाँ, और वो भारत वो भारत से जब जब मशरकी पाकिस्तान अलग हुआ तो वो भारत से उठकर वो वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने वहाँ आकर फिर वो बांग्लादेश के पहले सरबराह का उन्होंने इक़्तिदार जो है संभाला था।
जी जी जी, राइट,
अब ये भी उठकर उधर ही भारत ही गई हैं। लेकिन इनफैक्ट बात यह है कि ठीक है वो जो बंगालियों के अपने इश्यूज़ होंगे, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि बंगाल एक ऐसी सरज़मीन है जो बहुत ही बाशऊर लोगों की सरज़मीन है। हमारी पाकिस्तान बनाने की जो स्ट्रगल थी उसका आगाज़ बंगाल से हुआ था, ठीक है।
बिल्कुल सही। वो तो ऑब्वियसली हम नहीं भूल सकते, it's a great history और एक बहुत अच्छा रिलेशनशिप है हमारा बांग्लादेश के साथ।
मुस्लिम लीग, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो थी वो बंगाल में बनी थी।
लेकिन बांग्लादेश का खित्ते पे क्या असर पड़ेगा? पाकिस्तान के और बांग्लादेश के बायलेटरल रिलेशंस कैसे होंगे, रीजनल डायनामिक्स क्या होंगे, ये बताइए।
देखिए, ये एक तो ये है कि जैसे मैंने कहा कि ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है, ठीक है।
हम्म,
उसका एक उन्होंने अपने एक बॉर्डर को जो है वो सिक्योर किया हुआ था और उन्होंने वहाँ पर अपनी उनकी पसंद की हुकूमत थी, तो वो उससे बिल्कुल बेफिक्र थे और वहाँ पर इंडिया के अंदर इंडिया को वहाँ पर असर रसूख बहुत ज़्यादा था। और इसके साथ साथ ये था कि हसीना वाजिद जो थी उनका अब रिसेंटली जो रुझान था वो चाइना की तरफ जा रहा था। चाइना के साथ उन्होंने एग्रीमेंट्स किए थे और अगरचे
सी पैक की तरफ भी।
सी पैक की तरफ भी था और कुछ और भी एग्रीमेंट्स किए थे, अगरचे वो एग्रीमेंट्स जो हैं उनमें से कई एग्रीमेंट्स उन्होंने हाल ही में उन्होंने कैंसिल कर दिए थे और वही एग्रीमेंट्स वो इंडिया की तरफ ले गई थी, ठीक है।
ठीक ठीक ठीक।
लेकिन ये एक अलग इसका पहलू है इस सारे मामले का।
हम्म,
इस पर फिर किसी निशिस्त पे बात करेंगे कि इसका ये फॉरेन पॉलिसी जो है इसका भी एक इसके अंदर एक अहम फैक्टर है, ये इसका भी एक रोल है।
सिचुएशन में जी फैक्टर है ऑब्वियसली,
लेकिन ये है कि बहरहाल इस रीजन के अंदर एक बार फिर वहाँ पर एक और जो बड़ी बात हुई है कि बांग्लादेश के अंदर पिछले पंद्रह साल से फ़ौज जो बैक सीट पर चली गई थी, फ़ौज फिर फ्रंट पर आ गई है।
फ्रंट पर आ गई है जी।
और ये वो करके तो रिज़ाइन गई हैं, लेकिन ये फैक्ट यही है कि उनका प्रैक्टिकली उनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया है।
और हम कह सकते हैं कि बांग्लादेश की आवाम ने ही तख्ता उल, उल्टाया है।
आप जी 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 हाँ, बांग्लादेश की अवाम ने वो प्रेशर बिल्डअप किया कि उससे वहाँ की फ़ौज को फिर मौका मिल गया। बांग्लादेश की फ़ौज जो है वहाँ पर फ़ौज का इक़्तिदार बड़ा,
सेलिब्रेशंस चल रही थी, आप देखिए सड़कों पर वो हार पहना रहे थे फौज को।
हाँ, हार पहना रहे थे क्योंकि फ़ौज ने दरमियान में आकर उसने मामले को सुलझाया ना। तो इनफैक्ट ये उनकी हुकूमत का फ़ौज ने ही फिर उन्हें मजबूर किया और उन्हें सिर्फ 45 मिनट्स का जो है एक अल्टीमेटम दिया कि आप रिज़ाइन कर जाएं क्योंकि हालात आपके हाथ से निकल रहे हैं।
अल्टीमेटम दिया गया था।
और अब इसके बाद लोग जो हैं वो इसे और एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
हम्म।
ढाका की तरफ पूरे मुल्क से लॉन्ग मार्च का ऐलान भी हो गया था लोगों का। तो ऐसी सूरत में उनके लिए मुमकिन नहीं था कि वो उसको ज़्यादा देर चलाते। एक और बात ये थी कि उन्होंने कोशिश ये की कि जाते जाते वो एक ख़िताब करें कौम के नाम, लेकिन उन्हें इसकी भी मोहलत नहीं दी गई और उन्हें कहा जी नहीं जी आप रिज़ाइन करें, आपको हम एक फेवर दे सकते हैं कि आप ये हेलीकॉप्टर पकड़ें और जाना चाहती है तो यहाँ से चले जाएं, आपको सेफ एग्जिट दे दिया,
नहीं मिली, नहीं मोहलत नहीं मिली। अच्छा, हेलीकॉप्टर, सरकारी हेलीकॉप्टर पर उनको इजाज़त थी जाने की?
सेफ एग्जिट दे दिया ना उन्हें,
ठीक है, इजाज़त थी जाने की, ठीक है, दी गई, ठीक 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 ठीक
इजाज़त दी गई ना, इजाज़त दी गई। देखिए जब वो अगर तो अग, ये एक मौका होता है ना कि उस वक्त एक फैसला किया जाता है ना, उस वक्त फ़ौज ने वो ये फैसला किया कि अब ये एक फेवर है क्योंकि पंद्रह साल जो है उन्नीस साल ये वज़ीर आज़म रही हैं, तो इन्हें एक सेफ एग्जिट दे दिया जाए, ठीक है।
ठीक ठीक ठीक, इतना मार्जिन होता है, ठीक ठीक, हम्म, ठीक ठीक, इतना मार्जिन तो दिया जाता है। और सुनने में पहले यही आ रहा था कि शेख हसीना वाजिद का जो तैयारा है वो इंडिया नहीं जा रहा, इंडिया ने उनको मना कर दिया आने से, लेकिन वो इंडिया पहुंच चुकी हैं। बिल्कुल अपने बाप की तरह, शेख मुजीबुर रहमान की तरह, जिस तरह वो इंडिया भागे थे, शेख हसीना वाजिद भी इंडिया चले गई हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, मजीद अपडेट्स हम शेयर करेंगे नाजरीन के साथ, लेकिन देखते रहिए SAMAA podcast. Till then, bye bye.